प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय पंद्रह प्रकाश पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों, पहले हम देखते हैं कि अब तक हमने क्या सीखा है। हम अपने आसपास की वस्तुओं को किस प्रकार देखते हैं? दीप्त वस्तुएँ कौन सी होती हैं? कुछ पारदर्शी वस्तुओं के उदाहरण दीजिए। हमें प्रकाश कहाँ से मिलता है? चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि आज हम क्या सीखेंगे। प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता है। प्रकाश का परावर्तन, समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब के गुण, गोलीय दर्पण, लेंसों के द्वारा प्रतिबिंब का बनना और सूर्य का प्रकाश श्वेत अथवा रंगीन। सबसे पहले हम प्रकाश का परावर्तन पढ़ना शुरू करते हैं। बच्चों, जब प्रकाश किसी पॉलिश की गई या चमकदार वस्तु की सतह पर पड़ता है तो प्रकाश की दिशा में परिवर्तन होता है। प्रकाश की दिशा में यह परिवर्तन प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। कोई भी पॉलिश की गई या चमकदार सतह एक दर्पण की तरह कार्य करती है। समतल दर्पण से प्रकाश का परावर्तन। बच्चों, हम जानते हैं कि प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता है। इसके साथ ही हमने यह भी पढ़ा कि दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को परिवर्तित कर देता है और दर्पण के द्वारा प्रकाश की दिशा का यह परिवर्तन प्रकाश का परावर्तन कहलाता है।
उदाहरण के लिए, जो घरों में हमारी स्टेनलेस स्टील की चमकदार प्लेट या स्टील का चमकदार चम्मच है, उसमें अगर देखें तो वह प्रकाश की दिशा को परिवर्तित कर सकता है। ठीक इसी तरह जल की सतह भी दर्पण की तरह ही कार्य करती है और प्रकाश की दिशा को बदल सकती है। आइए एक क्रिया के द्वारा इसे अच्छी तरह देखते हैं। एक टॉर्च लीजिए। इसके कांच को काले रंग के चार्ट पेपर के टुकड़े से ढक दीजिए। इसमें तीन पतली पतली झिर्रियां या स्लिट्स बनाइए। लकड़ी के किसी चिकने बोर्ड पर एक अन्य चार्ट पेपर की शीट फैला दीजिए। चार्ट पेपर पर समतल दर्पण की एक पट्टी ऊर्ध्वाधर स्थिति में रखिए। अब टॉर्च की झिर्रियों से निकलने वाले प्रकाश किरण पुंज को दर्पण पर डालिए। टॉर्च को इस प्रकार समायोजित कीजिए कि टॉर्च का प्रकाश बोर्ड पर लगे चार्ट पेपर के अनुदिश दिखाई दे। बच्चों, दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को परिवर्तित कर देता है। अब टॉर्च को थोड़ा सा इधर-उधर इस प्रकार हटाइए कि दर्पण पर प्रकाश पड़ता रहे। क्या आप परावर्तित प्रकाश की दिशा में कोई परिवर्तन देख रहे हैं? परावर्तित प्रकाश की दिशा के अनुदिश दर्पण में देखिए। क्या दर्पण में आपको झिर्रियां दिखाई दे रही हैं? जी हाँ बच्चों, यह झिर्रियों का प्रतिबिंब है और इस क्रियाकलाप से हमें यह पता चलता है कि प्रकाश समतल दर्पण से किस प्रकार परावर्तित होता है। बच्चों, अब हम पढ़ते हैं समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब के गुण। आइए बच्चों, एक समतल दर्पण के सामने एक पेंसिल को दर्पण में देखने का प्रयास करें। ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कि इसी प्रकार की एक पेंसिल इस दर्पण के पीछे रखी हुई है।
बच्चों, जो पेंसिल दर्पण के पीछे रखी हुई प्रतीत हो रही है, वह दर्पण के द्वारा बनाया गया पेंसिल का प्रतिबिंब है। यहाँ पेंसिल वस्तु या बिंब का उदाहरण है। अब पेंसिल को दर्पण के सामने अलग-अलग स्थितियों में रखिए। प्रत्येक अवस्था में आप देख रहे हैं कि पेंसिल का प्रतिबिंब सीधा बन रहा है। इस प्रकार के प्रतिबिंब को सीधा प्रतिबिंब कहा जाता है। समतल दर्पण के द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब सदैव सीधा और बिंब यानी वस्तु के साइज के समान ही दिखाई देता है। लेकिन बच्चों, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी कितनी है, यह जानने के लिए एक क्रियाकलाप करते हैं। शतरंज का एक बोर्ड लीजिए। इस शतरंज के बोर्ड के बीच में एक समतल दर्पण को ऊर्ध्वाधर रखिए। दर्पण के सामने शतरंज बोर्ड के किसी भी खाने में किंग पीस या कोई भी वस्तु को रखें और फिर दर्पण में इसके प्रतिबिंब की स्थिति को नोट कीजिए। फिर से किंग पीस की स्थिति को बदलिए। क्या आप दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी और दर्पण के सामने रखे बिंब की दूरी में कोई संबंध देख पा रहे हो? जी हाँ बच्चों, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे ठीक उतनी ही दूरी पर दिखाई दे रहा है जितना कि बिंब दर्पण से दूर है। तो इस प्रकार हमें यह पता चल रहा है किसी समतल दर्पण में वस्तु की स्थिति और दर्पण से पीछे प्रतिबिंब की स्थिति बराबर होती है। आइए हम समतल दर्पण के बने प्रतिबिंब का एक और गुण जानते हैं। जब हम समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखते हैं तो आपके और दर्पण में आपके प्रतिबिंब में एक बहुत ही रोचक अंतर होता है। आइए देखें। एक समतल दर्पण के सामने खड़े होकर अपने प्रतिबिंब को देखिए। अपने दाहिने हाथ को ऊपर उठाइए।
देखिए, आपका प्रतिबिंब कौन सा हाथ ऊपर उठाता है? जी हाँ बच्चों, हम देखते हैं कि एक समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब में दक्षिण यानी कि दायां, वाम यानी कि बायां दिखाई पड़ता है तथा वाम दक्षिण दिखाई पड़ता है। आम भाषा में कहें तो किसी समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब में अगर हम दायां हाथ ऊपर उठाते हैं तो हमें लगता है कि प्रतिबिंब ने बायां हाथ ऊपर उठाया है, और यदि हम बायां हाथ ऊपर उठाते हैं तो प्रतिबिंब में वह दायां प्रतीत होता है। क्या आप समझ सकते हैं कि रोगी वाहन, जिन्हें हम एंबुलेंस कहते हैं, के ऊपर एंबुलेंस शब्द उल्टा सा क्यों लिखा जाता है? जी हाँ, जब रोगी वाहन या एंबुलेंस के आगे जाने वाले वाहनों के चालक अपने पश्च दृश्य दर्पण में देखते हैं तो रोगी वाहन पर लिखे एंबुलेंस को वो सीधा पढ़ सकते हैं और उसे आगे जाने के लिए रास्ता दे देते हैं। इस तरह बच्चों, इस प्रकार बने प्रतिबिंब को लेटरली इन्वर्टेड प्रतिबिंब कहा जाता है। चलिए बच्चों, अब हम गोलीय दर्पणों के बारे में पढ़ते हैं। वह दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ गोल होता है, गोलीय दर्पण कहलाते हैं। हमारे पास दो प्रकार के गोलीय दर्पण होते हैं। पहला अवतल दर्पण और दूसरा उत्तल दर्पण। वह गोलीय दर्पण जिसकी परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर अर्थात गोले के केंद्र की ओर होती है, वह अवतल दर्पण कहलाता है। और वह गोलीय दर्पण जिसकी परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर होती है, वह उत्तल दर्पण कहलाता है। अब हम यह देखते हैं कि अवतल दर्पण सूर्य का वास्तविक प्रतिबिंब कैसे बनाता है। इसे देखने के लिए हमें एक अवतल दर्पण और एक कागज की आवश्यकता है।
कागज़ को अवतल दर्पण के आगे इस प्रकार रखें कि दर्पण के द्वारा परावर्तित हुआ सूर्य का प्रकाश पुंज कागज़ के ऊपर एक तीक्ष्ण बिंदु के रूप में प्राप्त हो जाए। अर्थात सूर्य से आने वाला प्रकाश पुंज या प्रकाश की किरणें दर्पण के द्वारा एक तीक्ष्ण चमकदार बिंदु के रूप में केंद्रित हो जाएँ। वास्तव में कागज़ पर यह प्रकाश का बिंदु सूर्य का वास्तविक प्रतिबिंब है। इस बिंदु को अवतल दर्पण का फोकस भी कहा जा सकता है। दर्पण और कागज़ को कुछ समय के लिए स्थिर रखें। सूर्य के प्रकाश केंद्रक से उत्पन्न ताप के कारण आप देखेंगे कि कागज़ थोड़ी ही देर में जलने लग जाता है। इसी प्रकार आप एक उत्तल लेंस लीजिए। इसे भी सूर्य की किरणों के रास्ते में रखिए। दिखाए अनुसार एक पत्ता लीजिए। लेंस और पत्ते के बीच की दूरी को उस समय तक घटाते और बढ़ाते रहें जब तक आपको पत्ते पर एक चमकदार बिंदु प्राप्त न हो जाए। इस स्थिति में पत्ते और लेंस को कुछ मिनट तक स्थिर रखें। देखिए, क्या पत्ता जलना शुरू कर देता है? जी हाँ, पत्ता इसलिए जलना प्रारंभ करता है क्योंकि उत्तल लेंस उस पर पड़ने वाले प्रकाश को एक पॉइंट पर एकत्रित कर देता है। तो बच्चों, इस प्रकार अवतल दर्पण और उत्तल लेंस सूर्य का वास्तविक प्रतिबिंब बनाते हैं। बच्चों, वह प्रतिबिंब जो कि पर्दे पर प्राप्त किए जा सकते हैं, वास्तविक प्रतिबिंब कहलाते हैं, जबकि वह प्रतिबिंब जिन्हें हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते, आभासी प्रतिबिंब कहलाते हैं।
आइए बच्चों, अब हम दर्पणों के द्वारा वस्तु की भिन्न-भिन्न स्थितियों के लिए प्रतिबिंब देखते हैं। दर्पणों की भिन्न-भिन्न स्थिति पर बन रहे प्रतिबिंब को देखने के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वह है दर्पण स्टैंड, मोमबत्ती, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। चलिए सबसे पहले अवतल दर्पण की सहायता से स्क्रीन पर प्रतिबिंबों को प्राप्त करने का प्रयास करें। हम इस प्रकार अवतल दर्पण को दर्पण स्टैंड पर लगा लेते हैं। यहाँ पर वस्तु के रूप में हमने एक मोमबत्ती ली है। मोमबत्ती को भिन्न-भिन्न स्थितियों पर रखकर इस स्क्रीन पर प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। बच्चों, इसके लिए हमें एक अंधेरे वाले कमरे की आवश्यकता होगी। आप अपने कमरे की सभी बत्तियों को, सभी लाइट्स को ऑफ कर दीजिए। अब बच्चों, इस अंधेरे कमरे में हम मोमबत्ती का प्रतिबिंब इस स्क्रीन पर प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। देखिए बच्चों, जैसे-जैसे हम मोमबत्ती को दर्पण के निकट लेकर जाते हैं तो हमें स्क्रीन पर एक प्रतिबिंब प्राप्त होता है। जैसे ही मोमबत्ती एक निश्चित पोजीशन पर दर्पण के निकट पहुँची तो हम देख रहे हैं कि इस समय हमें मोमबत्ती की ज्वाला, उसका प्रतिबिंब किस प्रकार का दिखाई दे रहा है। देखिए, जी हाँ, उल्टा और आकार में वस्तु से बड़ा। तो बच्चों, अवतल दर्पण में हमें वस्तु का प्रतिबिंब इस प्रकार का प्राप्त होता है, जो वस्तु से आकार में बड़ा है और उल्टा है। और क्योंकि यह प्रतिबिंब हमें पर्दे पर प्राप्त हो रहा है तो बच्चों, यह प्रतिबिंब वास्तविक प्रतिबिंब है, अर्थात रियल इमेज है, क्योंकि हम इसे पर्दे पर प्राप्त कर पा रहे हैं। आइए बच्चों, अब हम अवतल दर्पण के कुछ उपयोग देखते हैं।
डॉक्टर आंख, नाक और कान तथा गले का निरीक्षण करने के लिए अवतल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उन्हें इन सब अंगों की एक आवर्धित इमेज देखनी होती है। दंत विशेषज्ञों के द्वारा अवतल दर्पण का उपयोग दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किया जाता है। टॉर्च, वाहनों की हेडलाइट का परावर्तक पृष्ठ, इनकी आकृतियां भी अवतल होती हैं। अवतल दर्पण को चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए शेविंग दर्पण के रूप में भी उपयोग किया जाता है। सौर कुकर में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने के लिए बड़े-बड़े अवतल दर्पणों का उपयोग किया जाता है। चलिए बच्चों, अब हम उत्तल दर्पण से बने प्रतिबिंब को देखते हैं। इसके लिए इसी क्रियाकलाप में अवतल दर्पण के स्थान पर उत्तल दर्पण लगाकर इसे दोहराते हैं। आप देख सकते हैं कि उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब वस्तु के आकार से छोटा है और सीधा है। साथ ही हम इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। तो बच्चों, इस प्रकार बने प्रतिबिंब को आभासी प्रतिबिंब कहा जाता है, जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। अब हम देखते हैं उत्तल दर्पण के उपयोग। उत्तल दर्पणों का उपयोग वाहनों के पार्श्व दर्पणों या साइड मिरर्स के रूप में किया जाता है। इससे वाहनों के पीछे चल रहे परिवहन को देखने में यह लाभदायक होते हैं। उत्तल दर्पण अधिक क्षेत्र के दृश्य का प्रतिबिंब बनाते हैं। अब हम देखते हैं लेंसों के द्वारा बने प्रतिबिंब। लेंस दो प्रकार के हैं, अवतल लेंस और उत्तल लेंस। जो लेंस किनारों की अपेक्षा बीच में से मोटे प्रतीत होते हैं, उत्तल लेंस कहलाते हैं। उत्तल लेंस उस पर पड़ने वाले प्रकाश को एक बिंदु पर एकत्रित करते हैं।
जबकि जो लेंस किनारों की अपेक्षा बीच में से पतले प्रतीत होते हैं, अवतल लेंस कहलाते हैं। अवतल लेंस उस पर पड़ने वाले प्रकाश को फैला देते हैं। बच्चों, लेंस पारदर्शी होते हैं और इनमें से प्रकाश गुजर सकता है। अब हम देखते हैं लेंसों के कुछ उपयोग। लेंस का उपयोग ऐनकों में किया जाता है। लेंस का उपयोग अलग-अलग दूरबीनों में किया जाता है। इसी तरह लेंस का उपयोग माइक्रोस्कोप में भी किया जाता है। अब हम अवतल दर्पण की तरह उत्तल लेंस के साथ वस्तु की भिन्न-भिन्न स्थितियों पर प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। इसके लिए हमें वही सामग्री अर्थात एक लेंस स्टैंड, उत्तल लेंस या कन्वेक्स लेंस, एक मोमबत्ती जिसे हम वस्तु के रूप में उपयोग करेंगे और एक स्क्रीन जिस पर हम प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयास करेंगे चाहिए। एक अंधेरे कमरे में आप लेंस स्टैंड के ऊपर उत्तल लेंस को रखकर मोमबत्ती की भिन्न-भिन्न स्थितियों को देखिए और देखें कि स्क्रीन पर किस प्रकार का प्रतिबिंब प्राप्त होता है। बच्चों, हम देख रहे हैं कि जैसे-जैसे मोमबत्ती उत्तल लेंस से एक निश्चित दूरी में जा रही है तो हमें स्क्रीन पर तीक्ष्ण प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। यह प्रतिबिंब मोमबत्ती की ज्वाला का है, जो आप देख रहे हैं कि उल्टा है। देखो बच्चों, ध्यान से जैसे-जैसे आप मोमबत्ती को इसके निकट लेकर जाएंगे, यह फैलता जा रहा है और जैसे-जैसे हम इसे लेंस से दूर लेकर जा रहे हैं तो हमें तीक्ष्ण ज्वाला का प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है, जो कि वस्तु से छोटा और उल्टा है। तो बच्चों, क्योंकि हमने प्रतिबिंब यहाँ स्क्रीन पर प्राप्त कर लिया है, इसलिए यह प्रतिबिंब भी अवतल दर्पण की ही तरह वास्तविक प्रतिबिंब है।
इन क्रियाकलापों से हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अवतल दर्पण और उत्तल लेंस, इन दोनों की जो प्रॉपर्टीज़ हैं, इन दोनों के जो गुण हैं, वह प्रतिबिंब बनाने के लिए एक जैसे हैं, सेम हैं। दोनों ही में जो प्रतिबिंब बनते हैं वह उल्टे और वास्तविक प्रतिबिंब होते हैं, जबकि उत्तल लेंस में प्रतिबिंब छोटा बनता है और अवतल दर्पण में प्रतिबिंब का आकार वस्तु से बड़ा होता है, जबकि अवतल लेंस के द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी होता है, साथ ही सीधा और वस्तु से आकार में छोटा होता है। आइए बच्चों, अब हम देखते हैं कि सूर्य का प्रकाश श्वेत होता है या रंगीन। आपने आकाश में इंद्रधनुष जरूर देखा होगा। इंद्रधनुष अक्सर ही वर्षा के पश्चात दिखाई देता है, जब सूर्य आकाश में क्षितिज के पास होता है। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं: लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, जामुनी और बैंगनी। इस प्रकार जब प्रकाश किसी सीढ़ी से परावर्तित होता है तो आपको अनेक रंग दिखाई देते हैं। इन अलग-अलग अनुभवों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि सूर्य का प्रकाश विभिन्न रंगों का मिश्रण है। आइए इसकी एक जांच करते हैं। कांच का एक प्रिज्म लीजिए। किसी अंधेरे कमरे की खिड़की के छोटे छिद्र से सूर्य के प्रकाश का एक पतला किरण पुंज प्रिज्म के एक फलक पर डालिए। प्रिज्म के दूसरे फलक से बाहर निकलने वाले प्रकाश को सफेद कागज की एक शीट पर या सफेद दीवार पर गिरने दीजिए। आप इंद्रधनुष जैसे ही रंग यहाँ भी देख पाते हैं। इससे हमें यह पता चल रहा है कि सूर्य के प्रकाश में सात रंग विद्यमान हैं और सूर्य का प्रकाश श्वेत प्रकाश होता है। तो क्या हम इन सात रंगों को मिलाकर श्वेत प्रकाश प्राप्त कर सकते हैं? चलिए इसे जानने का प्रयास करते हैं।
एक वृत्ताकार यानी कि गोल डिस्क लीजिए। इस डिस्क को सात खंडों में, सात भागों में बांट लीजिए। इन सात भागों को इंद्रधनुष के सात रंगों से रंग लीजिए। डिस्क के केंद्र पर एक छोटा सा छिद्र बनाइए और डिस्क को एक बॉल पेन की रिफिल की नोक पर ढीले से लगाइए। सुनिश्चित कीजिए कि डिस्क स्वतंत्रता पूर्वक घूम सके, घूर्णन कर सके। डिस्क को दिन के प्रकाश में तेजी से घुमाइए तो आप देखेंगे कि सभी रंग आपस में मिल जाते हैं और डिस्क हमें श्वेत यानी कि वाइट प्रतीत होती है। इस डिस्क को न्यूटन की डिस्क कहा जाता है। तो चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि इस अध्याय में हमने क्या पढ़ा। कोई भी पॉलिश किया हुआ अथवा चमकदार पृष्ठ दर्पण की भांति कार्य करता है। समतल दर्पण सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाता है। उत्तल दर्पण द्वारा बना हुआ प्रतिबिंब सीधा, आभासी और आकार में छोटा होता है। अवतल दर्पण वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। श्वेत प्रकाश सात रंगों का मिश्रण है। चलिए रिक्त स्थान भरते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको इनके उत्तर आते होंगे। पहला, उत्तल लेंस वस्तुओं को रिक्त स्थान करके दिखाता है। क्या करके दिखाता है? जी हाँ, उत्तल लेंस वस्तुओं को बहुत बड़ा करके, आवर्धित करके दिखाता है। इसीलिए उत्तल लेंस का उपयोग आवर्धक लेंस के रूप में भी किया जाता है। दूसरा, अवतल दर्पण को और क्या कहा जाता है? जी हाँ, शेविंग दर्पण। तीसरा प्रश्न, प्रकाश सदैव सरल रेखा में चलता है, सही या गलत? जी हाँ, बिल्कुल सही। प्रकाश सदैव सीधी रेखा में, सरल रेखा में चलता है। चौथा प्रश्न, वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, सही या गलत?
बिल्कुल सही। वास्तविक प्रतिबिंब वह प्रतिबिंब होते हैं जिन्हें हम पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं। और आखिरी प्रश्न, बताइए किस प्रकार का लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है? जी हाँ, अवतल लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा यह अध्याय प्रकाश समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सबको यह अध्याय समझ आ गया होगा। बच्चों, आप तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें।